नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बात करने वाले हैं ऑटो सेक्टर की दिग्गज कंपनी TATA MOTORS के बारे में। दोस्तों काफ़ी अच्छा स्टॉक्स माना जाता है। अगर बात करें नीचे के लेवल से अब तक मल्टीपल रिटर्न्स जो है स्टॉक से कमाने को मिल चुके हैं। अब सवाल ये खड़ा हो रहा है कि एक सौ चौरासी रुपये के आसपास इस समय ये स्टॉक्स दिखाई दे रहा है। क्लोजिंग की अगर बात करें वन एटी एट का हाई बनता हुआ नजर आया फ्राइडे के सेशन में। तो क्या ये स्टॉक्स जो है दो सौ रुपये से ऊपर के लेवल या फिर और भी ऊपर के लेवल बनाता हुआ नजर आएगा, या फिर इसके अंदर हम लोगों को प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है? तो कई बार क्या होता है कि स्टॉक्स के अंदर आपको दोनों तरफ के मूवमेंट बनते हुए नजर आते हैं, तो ऐसा स्टॉक्स के अंदर भी हो सकता है। हो सकता है कि इसके अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिले। नीचे के लेवल की बात करें तो लगभग 160 के आसपास आपको जाता हुआ दिखाई दे सकता है। अगर बात करें मेजर सपोर्ट लेवल की तो लगभग 145 के आसपास मेजर सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है। स्टॉक्स में आपको नीचे के पैटर्न बनते हुए नजर आ सकते हैं। बट क्या कि अभी फिलहाल में जिस तरीके की न्यूज़ स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को देखने को मिल रही है तो एक पॉजिटिव संकेत फिलहाल में माना जा सकता है। जिस तरीके से आप जानते हैं कि इस समय इलेक्ट्रिक वाहन जो बाजार के अंदर आ रहे हैं और इलेक्ट्रिक वाहन की जो न्यूज़ जिस तरीके से निकल के आ रही है तो उसकी वजह से खलबली मचने वाली है। जितनी भी मोटर्स कंपनी है और जो पहले इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बनाएगी उनके अंदर जो है आपको सबसे पहले जो है तेज़ी देखने को मिलेगी। तो जैसे कि आप जानते हैं कि TATA MOTORS की बात करें तो 26 इलेक्ट्रिक गाड़ियां जो हैं बाज़ार के अंदर उतार दी हैं, तो काफ़ी बड़ी न्यूज़ इसके अंदर निकल के आ रही है, तो पॉजिटिव संकेत माने जा सकते हैं। अब बात करें आगे आने वाले दिनों के अंदर और भी उछाल देखने को मिलेगा। फिलहाल में दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि लगातार इसके अंदर जिस तरीके का मोमेंटम हमें पिछले एक महीने से देखने को मिला, एक सौ सैंतीस रुपये का स्टॉक स्टॉक्स जो है आपको कहाँ जाता हुआ दिखाई दिया, लगभग एक सौ अट्ठासी रुपये तक पहुंचता हुआ दिखाई दिया। मल्टीपल रिटर्न जो है अब तक हमें कमाने को मिल चुके हैं, लगभग 33% से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न जो है स्टॉक्स ने हम लोगों को दे दिए हैं। फिलहाल में बात करें तो लगभग सिक्स मंथ के दौरान जो है किस तरीके की जर्नी स्टॉक्स की रही है, तो लगभग नीचे की बात करें तो आपको सौ रुपये से भी नीचे ये स्टॉक्स जाता हुआ दिखाई दिया। और अब बात करें तो लगभग 83% से भी ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न्स, बात करें लगभग 94% के पॉजिटिव रिटर्न स्टॉक्स में हम लोगों को देखने को मिल चुके हैं। तो फिलहाल क्या है कि पॉजिटिव संकेत ही माना जा सकता है। जिस तरीके से स्टॉक्स का बिहेवियर अभी हमें देखने को मिल रहा है तो लगता है कि आगे आने वाले दिनों के अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की जिस तरीके से न्यूज़ आ रही है तो ये स्टॉक जो है मल्टीपल रिटर्न्स जो है आगे भी कमा के देने वाला है। बट क्या है कि दोस्तों लॉन्ग टर्म का चार्ट आप देख लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि थोड़ा सा आप कहीं ना कहीं कई बार चूक कर जाते हैं और जो है आप बिना देखे सोचे समझे जो है अपनी पोजीशन बना लेते हैं। आपको ये नहीं पता होता कि कहाँ पे एंट्री करनी, कहाँ पे निकलना है। तो आप जब सही आकलन करते हैं तो आकलन करने के बाद ही जो है आप किसी भी स्टॉक्स के अंदर एंट्री लीजिएगा। फिलहाल में पहले बात करते हैं जिस तरीके से लगातार गिरावट देखने को मिल रही थी, लगभग पाँच सौ अड़तालीस रुपये के आसपास से लगातार गिरावट स्टॉक्स के अंदर हम लोग को होती नजर आई। अभी जो है स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को भयंकर तेजी देखने को मिली है। मार्केट क्या है कि गिरने का नाम नहीं ले रहा है। निफ्टी फिफ्टी अभी फिलहाल में कोई उसका मूड नहीं है, निफ्टी फिफ्टी नीचे नहीं जाएगी। बाजार जो है आपको और भी नए रिकॉर्ड हाई जो है बनाता हुआ नजर आने वाला है। चौदह हज़ार का लेवल बनाएगा, उससे भी ऊपर के लेवल जो है बनते हुए नजर आएंगे। दोस्तों फिलहाल जो है पॉजिटिव संकेत माने जा सकते हैं जिस तरीके से स्टॉक्स का बिहेवियर अभी हम लोगों को देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों थोड़ा सा और पीछे चलते हैं क्योंकि स्टडी करनी बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर हमें अगले वीक के लिए प्लानिंग करनी है। तो पाँच साल के दौरान जो है स्टॉक्स के अंदर काफ़ी उथल पुथल हम लोगों को पहले ही देखने को मिल चुकी है। लगभग पाँच सौ सत्तर रुपये से ऊपर के लेवल और लगातार इसके अंदर एक भयंकर गिरावट हम लोगों को देखने को मिली। अब ये स्टॉक्स एक ऐसे मोड़ पर जा पहुंचा है कि लगभग सत्तर रुपये के आसपास जाने के बाद में काफ़ी तगड़ा उछाल हम लोगों को देखने को मिल चुका है। रिवाइवल भी हो रहा है, जिस तरीके से न्यूज़ आ रही है आप जानते हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की। तो फिलहाल जो है आगे आने वाले दस साल अगर बात करूँ मैं, दस सालों के अंदर जो है काफ़ी कुछ जो है चेंज होता हुआ नजर आने वाला है स्टॉक्स के अंदर। हो सकता है कि ये स्टॉक्स आपको दस सालों के अंदर लगभग साढ़े पाँच सौ रुपये से ऊपर के लेवल भी क्रॉस करता हुआ नजर आए। तो ये चीज़ जो है आपको भूलनी नहीं चाहिए। हो सकता है कि गिरावट भी देखने को मिले, ज़रूरी नहीं है कि कंपनी के अंदर आपको उछाल ही उछाल देखने को मिलेगा। फिलहाल न्यूज़ बेस आप देख लीजिएगा कि बिजनेस बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं या नहीं। फिलहाल में बिजनेस बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं तो स्टॉक्स के अंदर आपको उछाल देखने को मिलेगा। अगर कोई कंपनी के अंदर कोई दिक्कत होती हुई नज़र आती है, जो दोस्तों छोटी सी एक न्यूज़ ही अगर आ जाए कि गाड़ियां नहीं बिक रही हैं, तो फिर क्या है कि स्टॉक्स के अंदर आपको गिरावट देखने को मिलेगी, तो आप घबरा जाएंगे क्योंकि काफ़ी भयंकर गिरावट भी कई बार इसके अंदर आप हम लोगों को देखने को पहले भी मिल चुकी है। तो ये स्टॉक्स देखिएगा, अगर बात करें लॉन्ग टर्म के हिसाब से तो लगभग ये आपको दो सौ पंद्रह रुपये के आसपास, इससे भी ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया। नीचे बात करें तो लगभग एक सौ सोलह के आसपास दिखाई दिया दो हज़ार उन्नीस के दौरान ही। तो आप इस चीज़ को ऑब्जर्व कर लीजिएगा कि सौ रुपये की गिरावट इसमें पहले भी देखने को मिल चुकी है, तो कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है स्टॉक्स के लिए। तो कहीं ना कहीं जो है अभी फिलहाल में जिस तरीके की न्यूज़ आ रही है तो मोमेंटम हाई देखने को मिल रहा है, पॉजिटिव संकेत जो है फिलहाल में जो है देखने को मिल रहे हैं। तो आगे आने वाले दिनों के अंदर आपको अगर नियर टर्म्स की बात करें तो दो सौ तीस, दो सौ चालीस रुपये तक ये आपको आसानी से जाता हुआ नजर आ सकता है। बट अगर फ्रेश खरीदारी करना चाहते हैं तो आपको उतनी ही क्वांटिटी खरीदनी है कि जितना कि गिरावट अगर होती चली जाएगी होती चली जाएगी, आप उसमें एवरेज बनाते चले जाएं। आपको ये चीज़ कभी भी नहीं भूलनी है, आपको हमेशा गिरावट का ही इंतजार करना है। आपको कभी ये नहीं सोचना कि स्टॉक्स हमेशा ऊपर चला जाए, आपको ये सोचना है कि बस स्टॉक्स के अंदर कब गिरावट होगी और कब मैं इसके अंदर खरीदारी करूं। तो अगर आप जो है ऐसी सोच लेकर चलेंगे तो आप जो है अच्छा खासा रिटर्न जो है स्टॉक्स से कमा पाएंगे। दोस्तों फिलहाल तो यही है कि पॉजिटिव संकेत जिस तरह के निकल के आ रहे हैं, आगे अच्छे, आगे आने वाले दिनों के अंदर अच्छे खासे रिटर्न जो है आपको स्टॉक से कमाने को मिल सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल SBIRE करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.